हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए गए WhatsApp नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। अब आप पा सकते हैं सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अपनी कुंडली और 5 साल की भविष्यवाणी भी। ऑर्डर करने के लिए ज्योतिषर डॉट कॉम पर जाएं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी थिक नज़र आ रही हैं। सभी फिंगर्स के ऊपर कुछ खड़ी रेखाएं भी आपको नज़र आएंगी। फिंगर्स का थिक होना आप यहाँ से देख सकते हैं, जो इंडिकेट करता है अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को। और अगर हम बात करें फिंगर्स पर बनने वाली खड़ी रेखाओं की, तो आपको कुछ इस तरह की खड़ी रेखाएं लगभग इनकी सभी फिंगर्स के ऊपर नजर आएंगी। ऐसी रेखाओं का होना नेटिव की मिलनसार पर्सनैलिटी को इंडिकेट करता है। सभी फिंगर्स के बीच में आपको कुछ गैप बनते हुए, कुछ इस तरह के गैप, काफ़ी फेयर गैप हैं, सभी फिंगर्स के बीच में नजर आएंगे। इस तरह के गैप्स का होना नेटिव की इंडिपेंडेंट टाइप की अप्रोच को दर्शाता है। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं, जो काम करने की एक बार ठान लेते हैं फिर उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव आपको ऐसे नेटिव का देखने को मिलेगा। अगर हम लेंथ की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी जो गुरु फिंगर है बिल्कुल स्ट्रेट है और अच्छी लंबाई में नजर आ रही है। गुरु फिंगर का थिक होना और स्ट्रेट होना नेटिव को ज्ञानवान बनाता है। ऐसे व्यक्ति काफ़ी नॉलेजेबल होते हैं, स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं और दूसरों को गाइड करने वाली पर्सनैलिटी, दूसरों को रास्ता दिखाने वाली पर्सनैलिटी ऐसे नेटिव की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें इनकी शनि फिंगर की, तो काफ़ी अच्छी लंबाई में शनि फिंगर यहाँ पर नज़र आ रही है। शनि फिंगर का थिक और अच्छी लेंथ में होना बहुत ही पॉजिटिव माना जाता है। ऐसे नेटिव जिनकी शनि फिंगर स्ट्रांग होती है, काफ़ी मेहनती नेचर के होते हैं और अपनी हार्ड वर्किंग पर्सनैलिटी और डिसिप्लिन पर्सनैलिटी होने की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में ज़रूर कामयाब हो जाते हैं।
अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो आप देख पाएंगे सूर्य फिंगर लंबाई में इनकी तर्जनी से भी अधिक है। अगर हम यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करें आप देख सकते हैं सूर्य फिंगर की जो लेंथ है वो इनकी तर्जनी उंगली से भी ज़्यादा है और सूर्य फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी क्रिएटिव नेचर का होगा। बहुत अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं। ऐसे व्यक्ति एक अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में भी अपने जीवन में ज़रूर कामयाब हो जाते हैं। सूर्य फिंगर का अच्छी लंबाई में होना नेटिव को थोड़ा रिस्क टेकर भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी इनको रिस्क लेते हुए आप देखेंगे। ऐसे व्यक्ति कई बार अपने धन को ऐसी जगहों पर लगा देंगे जहां पर नुकसान की संभावना हो, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग्स हैं। ऐसी जगहों पर भी नेटिव की रुचि आपको देखने को मिलेगी। इन दोनों फिंगर्स में सूर्य फिंगर और बुध फिंगर में गैप का होना खास तौर पर नेटिव को इंडिपेंडेंट बनाता है। ऐसे व्यक्ति थोड़े जिद्दी स्वभाव के भी होते हैं, अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं, लेकिन ऐसे व्यक्ति की जो डिसीजन लेने की कैपेबिलिटी है वो काफ़ी स्ट्रांग होती है। अपने सारे डिसीजंस ऐसे व्यक्ति खुद से लेने वाले होते हैं। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर की लंबाई की बात करें तो यह फिंगर लंबाई में आपको इनकी सूर्य फिंगर का जो टॉप फैलेंज का एरिया है उससे कहीं आगे निकलती नजर आएगी। इस तरह की लंबी मरकरी फिंगर का होना दर्शाता है कि नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छे रहेंगे। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी काफ़ी स्ट्रांग होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। अगर हम फिंगर्स के बिल्कुल नीचे एक लाइन ड्रॉ करें तो कुछ इस तरह की एक रेखा आपको बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी मरकरी फिंगर थोड़ी सी लो सेट है, जबकि इनकी सूर्य फिंगर, इनकी शनि की फिंगर और गुरु फिंगर तीनों की तीनों हाई सेट हैं। मरकरी फिंगर का लो सेट होना थोड़ी हेजिटेशन भरी और शाई नेचर को इंडिकेट करता है। बात करते हैं इनके माउंट्स की, तो आप देख पाएंगे इनका जो गुरु पर्वत है यानी तर्जनी उंगली के नीचे का जो एरिया, यह भाग जो है इसको गुरु पर्वत कहा जाता है। और गुरु पर्वत इस तरह से किसी व्यक्ति का उभरा हुआ हो तो ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, काफ़ी ज्ञानवान होते हैं और आदर्शवादी टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। साथ ही साथ यह आड़ी रेखा जिसको हम गुरु वलय कहते हैं, अगर यह रेखा कुछ इस तरह से हो जैसे मैं अभी ड्रॉ कर रहा हूं, यानी इस सिरे से शुरू होकर यहाँ तक चलने वाली एक लंबी गोलाई में रेखा हो, तो यह एक संपूर्ण गुरु वलय बन जाता है। जिन लोगों के हाथ में ऐसा संपूर्ण गुरु वलय होगा, ऐसे व्यक्ति के अंदर काफ़ी ज़्यादा वैराग्य की भावना होगी, लेकिन ऐसे व्यक्ति काफ़ी अच्छा मान सम्मान पाते हैं सोसाइटी में। आप यहाँ पर देखेंगे इनके हाथ में भी लगभग अधूरा गुरु वलय बन रहा है। ऐसा गुरु वलय बनना नेटिव को थोड़ी वैराग्य की भावना देगा, थोड़ी आइसोलेशन की फीलिंग रहेगी, लेकिन ऐसे व्यक्ति काफी स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं। खास तौर पर 40 वर्ष के आसपास की एज से किसी आध्यात्मिक संस्था के साथ जुड़कर काम करने की तमन्ना ऐसे व्यक्ति के भीतर जागृत होती है। ऐसा व्यक्ति किसी न किसी सोशल वर्किंग ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़कर भी जीवन में काम कर सकता है। आप यहाँ पर देखेंगे कुछ अपवर्ड जाने वाली रेखाएं, कुछ ऐसी रेखाएं जिनको हम प्रोग्रेस की लाइंस कहते हैं, यह इनकी जीवन रेखा से निकल रही हैं। ऐसी रेखाएं अगर जीवन रेखा से निकलकर गुरु पर्वत यानी यह वाला जो एरिया है इस तरफ बढ़ती हों तो ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में धीरे धीरे कर कर बहुत अच्छी तरक्की कर पाते हैं, काफी अच्छी ऊंचाई तक पहुंच जाते हैं। अगर हम बात करें इनके शनि पर्वत की तो बिल्कुल फ्लैट शनि पर्वत और शनि रेखा यहाँ पर हमें हल्की कमजोर होती हुई, वीक होती नजर आ रही है, जिस वजह से नेटिव के जीवन में काफी उतार चढ़ाव भी देखने को मिलेंगे। ऐसे व्यक्ति को मेहनत जीवन में अधिक करनी पड़ती है, अपने कंफर्ट जोन से निकलकर ऐसे व्यक्ति को काम करना होता है जिनके हाथ में शनि रेखा इस तरह से छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स में बनी हुई आपको नजर आए। आपको दिखाना चाहूंगा ड्रॉ कर कर, अगर हम इनके हाथ में प्रॉपर शनि रेखा को देखें तो यह शनि रेखा आपको, अ, स्ट्रेस लाइन से कटती भी नजर आएगी और बीच में आकर यहाँ पर रुकती हुई भी। कुछ इस तरह से इनके हाथ में शनि रेखा है और बीच में कुछ रेखाएं इसको इस तरह से काट भी रही हैं। यह जो काटने वाली रेखाएं होती हैं इनको स्ट्रेस लाइंस कहा जाता है और हाथ में अगर स्ट्रेस लाइंस मौजूद हों तो जीवन में काफी सारे उतार चढ़ाव ऐसा व्यक्ति जरूर देखता है। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो शनि की भांति सूर्य पर्वत भी हल्का सा दबा हुआ और फ्लैट नजर आ रहा है, जिसकी वजह से जीवन में यश मिलने में कमी रहती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी मदद कर ले, बदले में कोई इनाम, कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कह सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक फिश का चिन्ह, बहुत ही अच्छा फिश का चिन्ह इनके हाथ में इस एरिया में, इस सर्कल के अंदर आपको नजर आएगा। कुछ इस तरह की शेप बनती हुई और बहुत ही अच्छा फिश का साइन यहाँ पर बनता हुआ। ऐसा चिन्ह अगर किसी व्यक्ति के सूर्य पर्वत पर बने तो मिडिल एज के बाद ऐसा व्यक्ति समाज में बहुत अच्छी पहचान बना पाता है। ऐसे व्यक्ति के भीतर कोई ना कोई ऐसी खूबी जरूर रहती है जिसकी वजह से ऐसा इंसान जीवन में बहुत कामयाब भी होता है, लेकिन यह मिडिल एज के बाद घटित होती हैं, ऐसी घटनाएँ जिनके हाथ पर इस तरह से फिश का सिंबल बन रहा हो। कोई ना कोई ऐसा टैलेंट ऐसे व्यक्ति के भीतर होगा जो नेटिव को बहुत अच्छी पहचान सोसाइटी में दिलवाएगा और काफ़ी अच्छी कामयाबी भी यह फिश का चिन्ह व्यक्ति को ज़रूर दिलवाता है। अगर हम इनके मरकरी माउंट की बात करें तो आप देखेंगे मरकरी का जो माउंट है यहाँ पर काफ़ी उभरा हुआ मरकरी फिंगर लंबी है, जिसकी वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी अच्छे रहेंगे, नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन भी स्ट्रांग होगा। यहाँ पर आप देखेंगे कुछ हल्की रेखाओं से इस तरह से आपको एक वलय बनता हुआ नजर आएगा जो छोटी-छोटी ब्रेक्स के साथ चल रहा है। इस तरह के वलय को शुक्र वलय कहा जाता है। शुक्र वलय का हाथ में बनना नेटिव को आर्टिस्टिक क्वालिटीज देता है। ऐसे व्यक्ति की क्रिएटिविटी का लेवल भी काफी हाई होता है, लेकिन थोड़ी मूड स्विंग्स की दिक्कत भी ऐसे व्यक्ति को परेशानियाँ दे सकती हैं। अगर हम बात करें इनकी मेजर लाइंस की तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनका जो, इनकी जो हृदय रेखा है इस पर बहुत अच्छा त्रिशूल का चिन्ह बनता हुआ, यह रेखा इस तरह से चलती हुई और अंत में यहाँ पर एक रेखा निकलकर और यहाँ से एक रेखा निकलकर एक ट्राइडेंट का चिन्ह बना रही हैं। इस तरह के चिन्ह को त्रिशूल का चिन्ह या ट्राइडेंट का साइन palmistry में कहा गया है। ऐसा चिन्ह हाथ पर हो तो नेटिव अगर ईमानदारी के रास्ते पर चलता रहे तो जीवन में बहुत अच्छी तरक्की जरूर पा लेता है। लेकिन इसके बिल्कुल ऑपोजिट अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से पैसा कमाने की कोशिशें जीवन में करने लगे तो बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है। आप देखेंगे इनकी हार्ट लाइन ओवरऑल काफ़ी अच्छी है, लेकिन यहाँ पर आकर यह रेखा थोड़ी चौड़ाई में और शैलो होती हुई एक हल्की सी आइलैंड जैसी फॉर्मेशन भी आपको यहाँ पर बनती हुई नजर आएगी, जिसकी वजह से 50 की एज के बाद नेटिव को कुछ माइनर हेल्थ इश्यूज का सामना भी करना होगा, जैसी ब्लड प्रेशर है, थायराइड है, कोलेस्ट्रॉल, डायबिटीज जैसी दिक्कतें नेटिव को परेशानियां लेटर एज में चलकर दे सकती हैं। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ माइंड की तो आप देखेंगे कुछ इस तरह से एक लंबी मस्तिष्क रेखा जो यहाँ पर नेटिव की हथेली के दूसरे छोर तक पहुंचती हुई, इसमें से एक ब्रांच निकलकर नीचे की तरफ चलती हुई भी आपको नजर आएगी। इस तरह की मस्तिष्क रेखा का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की मेमोरी काफ़ी अच्छी होगी। इस तरह की ब्रांच चंद्र पर्वत पर पहुंचने की वजह से थोड़ी ओवर थिंकिंग की समस्या का सामना भी नेटिव को अपने जीवन में करना पड़ सकता है। अगर ऐसा व्यक्ति अपनी इमेजिनेशंस को चैनलाइज कर लेता है तो इस तरह की रेखा होने से नेटिव काफ़ी अच्छा क्रिएटिव आर्टिस्ट बन सकता है, काफ़ी अच्छा राइटर बन सकता है। अगर अप, ऐसा व्यक्ति अपनी जो थॉट्स हैं, जो अपनी इमेजिनेशंस हैं, उनको चैनलाइज नहीं कर पाता तो जीवन में काफ़ी स्ट्रेस और तनाव का सामना भी ऐसे व्यक्ति को करना पड़ सकता है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ लाइफ की, तो आप देखेंगे हल्का सा बाहर का रुख करती हुई जीवन की रेखा और जीवन रेखा के लास्ट में केतु पर्वत के ऊपर इस एरिया में आपको इस तरह की रेखाओं से एक फिश का चिन्ह बनता हुआ भी नजर आएगा। ऐसा फिश का चिन्ह अगर हाथ में हो तो जीवन में बहुत सारी लंबी दूरी की यात्राएं करने के मौके मिलते हैं। जीवन में कई बार अचानक धन लाभ होते हैं, शेयर मार्केट से, लॉटरी से, इंश्योरेंस के माध्यम से या इनहेरिटेंस के माध्यम से धन की प्राप्ति होने के काफ़ी अच्छे योग ऐसे व्यक्ति के जीवन में आपको देखने को मिलेंगे। जीवन रेखा का बाहर की तरफ निकलना घर से दूर किसी दूसरे स्थान पर जाकर बसने को भी इंडिकेट करता है। जीवन में लंबी दूरी की यात्राएं रहती हैं। इवन फॉरेन ट्रैवल और फॉरेन सेटलमेंट होने की संभावनाएं भी इस तरह के चिन्ह की वजह से काफ़ी बढ़ सकती हैं। ऐसे व्यक्ति कई बार अपने कंट्री में ही किसी दूसरे स्थान पर जाकर परमानेंटली बस सकते हैं। लगभग 75 के अराउंड एज रहने की संभावनाएं इस तरह की जीवन रेखा इंडिकेट करती है। जीवन रेखा के साथ साथ अंदर की तरफ यह जो रेखा है, इस रेखा को मंगल की रेखा कहा जाता है और हाथ में मंगल रेखा का मौजूद होना नेटिव को एनर्जी एंड स्टेमिना देता है। साथ ही साथ थोड़ी अग्रेसिव नेचर भी ऐसे व्यक्ति की रहेगी। मंगल रेखा होने से नेटिव अपने जीवन में अपनी मेहनत के बलबूते पर काफ़ी अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में भी ज़रूर कामयाब हो जाता है। शुक्र पर्वत की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनका जो शुक्र पर्वत यानी वीनस का एरिया है काफ़ी उभरा हुआ। यह माउंट अगर किसी व्यक्ति का उभरा हुआ हो तो ऐसे व्यक्ति को जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं ज़रूर मिलती हैं, लेकिन यहाँ पर आपको बहुत सारी ऐसी वरी लाइंस भी नज़र आ रही होंगी। ऐसी रेखाओं का होना अच्छा चिन्ह नहीं होता। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को परिवार की तरफ से चिंताओं का सामना करना पड़ता है, अपने रिलेशनशिप में भी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। अगर हम बात करें इनके चंद्र पर्वत की तो आप देखेंगे चंद्र पर्वत पर बहुत सारी ऐसी रेखाएं जिस वजह से काफ़ी ट्रैवल ऐसे व्यक्ति के जीवन में आते हैं। ऐसी रेखाएं यहाँ पर होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी यात्राएं करेगा, लेकिन बेचैनी की समस्या भी ऐसे व्यक्ति को रहती है। ऐसे व्यक्ति को एंग्जाइटी का सामना जीवन में काफ़ी हद तक करना पड़ सकता है।
तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।